Hello students, welcome in my video. आज की इस वीडियो में आप देखने वाले हैं DAV Class 6 का Naitik Shiksha का पाठ 8, जो बोले सो दरवाज़ा खोले। इस पाठ में दो जिद्दी बच्चों की कहानी है जिसे आगे मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ और जो भी इसमें इंटरनल क्वेश्चन बनेंगे वो भी करवाते चलूँगी और फिर लास्ट में इसके जो एक्सटर्नल क्वेश्चंस दिए हुए हैं उनके भी आंसर्स करवाऊंगी। तो वीडियो आपको लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करिएगा। आइए शुरू करते हैं। तो माँ कहती है अपनी बेटी, उसका नाम ख्याति है, उससे, मैं विद्यालय जा रही हूँ, दरवाज़ा बंद कर लो। तो ख्याति कहती है, माँ आप आज भैया को दरवाज़ा बंद करने के लिए कहिए, हमेशा मैं ही दरवाज़ा बंद करती हूँ, उसे कुछ भी कुछ करना चाहिए, आप भैया को कभी कोई काम क्यों नहीं कहती। ये दोनों जिद्दी बच्चे की कहानी है। तो देखिए इसमें कैसे दोनों बच्चे जिद से क्या-क्या कर लेते हैं। तो माँ कहती है, ख्याति तुम दोनों फिर शुरू हो गए, जल्दी उठो और दरवाज़ा बंद करो, मुझे विद्यालय जाने के लिए देरी हो रही है। कभी-कभी मुझे अपने काउंसलर होने पर शक होता है, मैं विद्यालय में इतने बच्चों की काउंसलिंग करती हूँ पर तुम दोनों को नहीं समझा पाती हूँ। तो देखिए यहाँ पर आपका क्वेश्चन बन जाता है इंटरनल कि उसकी माँ क्या करती है विद्यालय में, तो वह एक काउंसलर का है। ओके, अब यह कहते हुए माँ अपने काम पर चली गई। ख्याति ने झुंझलाते हुए दरवाज़ा बंद किया। अभी वह कमरे में आकर पलंग पर लेटी ही थी कि दरवाजे की घंटी बजी। ख्याति बोलती है, भैया देखो दरवाजे पर कोई है, दरवाज़ा खोल दो। तो भैया, उसके भाई का नाम देखिए यहाँ पे प्रख्यात है और इसका नाम है ख्याति और इसका प्रख्यात है और इनकी मम्मी क्या है, एक काउंसलर है। तो मैं तुम्हारा नौकर नहीं हूँ, तुम दरवाज़ा खोलो। प्रख्यात क्या कहता है कि मैं तुम्हारा नौकर नहीं हूँ, तुम दरवाज़ा खोलो। तो फिर ख्याति कहती है, मैं नहीं खोलने वाली, अक्सर मैं ही दरवाज़ा खोलती बंद करती हूँ, आप भी कुछ कर लिया करो। तो प्रख्यात कहता है, ठीक है, घंटी बजने दो, जो होगा चला जाएगा। तो फिर ख्याति कहती है, भैया हो सकता है काम वाली बाई हो, आप उठकर दरवाज़ा क्यों नहीं खोल देते, जिद क्यों कर रहे हैं। यह ख्या-, यह कहकर ख्याति जोर से चिल्ला पड़ी। तो प्रख्यात कहता है, तुम हर समय शोर क्यों मचाती रहती हो, मैं नहीं खोलने वाला, तुम इतनी जिद्दी क्यों हो। ख्याति कहती है, भैया मैं नहीं, आप जिद्दी हैं, मैंने ही दरवाज़ा बंद किया था जब माँ बाहर गई थी, अब आपकी बारी है। तो फिर प्रख्यात कहता है, अच्छा चलो एक शर्त लगाते हैं, देखते हैं कि हम दोनों में से कौन ज़्यादा देर तक चुप रह सकता है। तो देखिए अब दोनों ने शर्त क्या लगाया कि कौन ज़्यादा देर तक चुप रह सकता है, जो भी पहले बोलेगा वही पूरे दिन दरवाज़ा खोलेगा, ये इनकी शर्त थी। इसी को भी आप याद कर लीजिएगा कि क्वेश्चन आ सकता है कि उन्होंने क्या शर्त लगाई थी। तो ख्याति बोलती ठीक है, मुझे मंजूर है। दोनों बिल्कुल चुपचाप कमरे में जा बैठे। थोड़ी देर बाद फिर से घंटी बजी। दोनों में से ना तो कोई अपनी जगह से हिला और ना ही कुछ बोला। दरवाजे पर काम वाली बाई थी। दरवाज़ा न खुलने पर उसने जोर जोर से दरवाज़ा खटखटाया। तो देखिए दरवाजे पर सबसे पहले कौन आई थी, काम वाली बाई I थी। दोनों फिर, दोनों फिर भी चुपचाप बैठे रहे। कोई उत्तर ना पाकर काम वाली बाई ने घर के बाहर से ही उनके नाम पुकारे, लेकिन फिर भी वे चुपचाप बिना कोई उत्तर दिए बैठे रहे। वह काफ़ी देर तक घंटी बजाकर बड़बड़ाती हुई चली गई।
अब कुछ देर बाद दरवाजे पर फिर से घंटी बजी। अब दोबारा घंटी बजी। एक डिलीवरी बॉय उनके दरवाजे पर था। अब इस बार कौन था? डिलीवरी बॉय था। इसको याद रखिएगा। फर्स्ट टाइम काम वाली बाई I, second time delivery boy आया। उसने कई बार घंटी बजाई, उत्तर न मिलने पर उसने उनके नाम पुकारने शुरू किए, परंतु कोई उत्तर न पाकर वह लाया हुआ खाना दरवाजे पर ही रखकर गार्ड को संदेश देकर चला गया। तो डिलीवरी बॉय क्या लेकर के आया था? खाना लेकर के आया था। तो उसने किसे बोला? गार्ड को बोल के वो चला गया। तो डिलीवरी बॉय कहता है, इनकी माँ ने मुझे पैसे देकर खाना घर छोड़कर आने के लिए कहा था, परंतु कोई दरवाज़ा नहीं खोल रहा है, इसलिए मैं खाना घर के बाहर छोड़कर जा रहा हूँ। ऐसे ही कुछ घंटे बीत गई। कई बार दरवाजे पर घंटी बजी, परंतु ना तो उन दोनों में से कोई कुछ बोला और ना ही किसी ने दरवाज़ा खोला। जब माँ लौटकर आई तो काम वाली बाई को दरवाजे पर बैठा पाया। तो माँ लौट कर आई तो कौन था गेट पर? तो काम वाली बाई दरवाजे पर बैठी हुई थी। वहीं पर खाना और प्रेस वाले द्वारा लाए गए कपड़े भी रखे हुए थे। तो गेट पे कौन कौन था? काम वाली बाई थी, खाना था और जो प्रेस करने के लिए कपड़े दिए गए थे वो भी वहीं पे उसने भी लाके रख दिए थे। माँ कहती है, क्या हुआ, यहाँ क्यों बैठी हो? तो काम वाली बाई कहती है, शायद बच्चों को कुछ हो गया है, सुबह से वे दरवाज़ा नहीं खोल रहे हैं। तभी गार्ड भी वहाँ आ पहुँचा और उन्हें देखते ही बताने लगा कि किस प्रकार उसने भी कई बार दरवाज़ा खटखटाया, पर बच्चों ने दरवाज़ा नहीं खोला और ना ही अंदर से कोई दरवाज़ा, ना ही अंदर से कोई आवाज़ आई या उत्तर मिला। यह सुनकर माँ घबरा गई। उन्होंने तुरंत गार्ड को ताला खोलने वाले को बुला बुलवा लाने के लिए कहा। जैसे ही ताला खोलने वाला वहाँ आया, उसे पूरी बात बताते हुए माँ ने उसे तुरंत ताला खोलने के लिए कहा। खटपट की आवाज़ सुनकर वहाँ आस पड़ोस के लोग जमा हो गए। सभी बच्चों की चिंता करने लगे तथा तरह तरह की बातें करने लगे। तभी किसी ने ताले वाले को कहा कि अगर बच्चों को कुछ हो गया है तो इस तरह ताला तोड़ना उचित नहीं है। इस परिस्थिति में तो यह पुलिस के सामने ही होना चाहिए। यह सुनकर ताले वाला वहाँ से भाग खड़ा हुआ। माँ ने उसे रोकने का बहुत प्रयास किया, लेकिन वह नहीं रुका। सब तरह तरह की अटकलें लगाने लगे। तब सोसाइटी के सेक्रेटरी तक यह बात पहुँची तो उसने तुरंत पुलिस को फ़ोन कर डाला। पुलिस को किसने फ़ोन किया? तो सोसाइटी के सेक्रेटरी ने फ़ोन किया। बच्चे ठीक तो होंगे, क्या पता उनके साथ क्या हुआ होगा, ये सब बातें लोग करने लगे। जल्द ही पुलिस आ पहुँची और भीड़ को हटाते हुए किसी तरह घर के अंदर जाने का प्रयास करने लगी। आनन फानन में आस पड़ोस के लोगों ने सोसाइटी में ही रहने वाले एक डॉक्टर को भी बुलवा भेजा। डॉक्टर साहब अपना सारा सामान लेकर तुरंत आ खड़े हुए। पुलिस वाले पुनः यानी कि दोबारा ताला खोलने वाले को बुला लाए। उसने काफ़ी मेहनत करने के बाद आखिरकार ताले को तोड़ ही दिया।
अब ताला खुलते ही सब लोग घर के अंदर दौड़ पड़े। दोनों बच्चे चुपचाप सोफे पर बैठे थे। देखो, जब ताला तोड़ते ही सब लोग अंदर गए तो उस समय बच्चे क्या कर रहे थे? चुपचाप सोफे पे बैठे थे। इससे पहले वह हिल डुल पाते डॉक्टर साहब ने उनका मुआयना शुरू कर दिया, यानी उनको चेक करना शुरू कर दिया। उन्होंने बच्चों का निरीक्षण यानी कि चेकअप किया और करके बताया, उदास स्वर में बताया, उदास होकर के बताया कि दोनों बच्चे बिल्कुल स्वस्थ हैं। उनके स्वर से ऐसा लग रहा था जैसे वह किसी परीक्षा में फेल हो गए हों और उसके बारे में अपने घर में सूचना दे रहे हों। तब तक पुलिस भी पूरे घर का निरीक्षण कर चुकी थी, यानी पूरे घर की वो भी पुलिस भी तलाशी कर चुकी थी। घर बिल्कुल व्यवस्थित था, मतलब सब चीज़ एकदम अरेंज था, जिससे उन्हें यह समझ आ गया कि घर में कुछ भी गलत नहीं हुआ है। अड़ोस पड़ोस के लोग यह सुनकर एक ही स्वर में चिल्ला उठे, अरे ओह! उनके स्वर में उनकी निराशा पूर्ण रूप से व्याप्त थी, यानी कि सभी लोग अफसोस कर रहे थे कि ओह, या इस तरह करके। यह देखकर पुलिस अधिकारी को गुस्सा आ गया और उसने दोनों बच्चों को पकड़कर थाने ले चलने को कहा। पुलिस को यह देख के बहुत गुस्सा आया तो उसने क्या कहा कि दोनों को थाने चलो। जैसे ही ख्याति ने यह सुना वह डरकर चिल्ला उठी, हमें मत पकड़ो, हमने कुछ नहीं किया। माँ को पूरी बात बताते हुए ख्याति ने उन्हें पुलिस वालों से उन दोनों को छुड़वाने के लिए कहा। तो देखो, माँ को फिर उसने ख्याति ने सारी बात बताई और माँ से कहा कि हमें पुलिस वालों से छुड़वा दो, नहीं ले जाने दो। तो बच्चों के बीच लगी शर्त के बारे में जानकर पुलिस अधिकारी ने उन्हें माफ़ तो कर दिया, पर साथ ही चेतावनी भी दे डाली। चेतावनी दे डाली यानी कि वार्निंग दी कि दोबारा से ऐसा नहीं करेंगे। और फिर पुलिस अधिकारी ने क्या कहा कि यदि जिद ही करनी है तो जीवन में कुछ बनने की जिद करो अथवा जीवन में आगे बढ़ने या श्रेष्ठ बनने की करो। ऐसी जिद का क्या फ़ायदा जिससे किसी को परेशानी या तकलीफ हो। इसको भी आप याद रखिएगा कि हमें किस तरह की जिद करनी चाहिए। प्रश्न आए तो आप इसमें इसको लिख सकते हैं। पड़ोस के लोग भी उनका मजाक बनाते हुए वहाँ से चले गए। सबने वहाँ से चलते समय माँ को बच्चों को समझाने तथा सही दिशा दिखाने का सुझाव दिया। पड़ोस की काकी तो मजाक बनाते हुए यह कह गई कि बच्चों की इन्हीं हरकतों की वजह से उनकी खूब ख्याति हो रही है। यानी कि ख्याति मतलब यहाँ उस लड़की का नाम नहीं है, ख्याति यानी कि बहुत फेमस हो रही है उनकी माँ बच्चों की इन हरकतों के कारण। वो इस तरह से उन्होंने कमेंट करके चली गई। सबके जाते ही माँ चुपचाप कुर्सी पर जा बैठी। वे यह तो हमेशा से जानती थी कि दोनों ही बच्चे बहुत ज़िद्दी हैं, परंतु वे जिद में कुछ ऐसा भी कर सकते हैं यह उन्होंने कभी सोचा भी न था। ख्याति और प्रख्यात कुछ देर सिर झुकाकर चुपचाप बैठे रहे। फिर दोनों उठकर रसोई घर में चले गए। थोड़ी देर बाद वे रसोई घर से चाय बनाकर लाए और माँ के सामने ट्रे रखते हुए उनके पास बैठ गए। ट्रे में उनके द्वारा लिखा गया एक पत्र भी था। उस पत्र में लिखा था, माँ हमारी ख्याति जब भी होगी आपको हम पर गर्व ही होगा, क्योंकि हमने तय कर लिया है कि हम जब भी जिद करेंगे तो जीवन में कुछ बनने और आगे बढ़ने के लिए ही करेंगे। तो इसको आप याद रखिएगा कि बच्चों ने पत्र में क्या लिखा था, तो ये लाइन आप उसमें लिख देंगे।
माँ ने पत्र पढ़कर दोनों की तरफ देखा। दोनों बच्चे अपने कान पकड़कर खड़े थे। माँ ने मुस्कुराते हुए चाय का प्याला उठाया और चाय की चुस्कियाँ लेने लगी। आज उनके बच्चे संभल गए थे और उन्हें कहीं विश्वास हो चला था कि शायद वो शायद जो नाम उन्होंने अपने बच्चों के रखे हैं वे गलत नहीं हैं। एक न एक दिन उनकी बेटी ख्याति ज़रूर होगी, उनकी बेटी की ख्याति ज़रूर होगी। उनकी बेटी का नाम ख्याति था ना, तो बेटी की ख्याति होगी मतलब कि बेटी का भी नाम होगा, ज़रूर होगा, और उनका बेटा भी अवश्य प्रख्यात होगा, यानी कि फेमस होगा। तो ये पाठ आपका यहाँ समाप्त हो जाता है। अब हम इसके प्रश्न उत्तर देख लेते हैं। तो फर्स्ट में देखिए, नीचे दिए गए चित्रों को ध्यान से देखिए। इन चित्रों में दिखाया गया है प्रत्येक बच्चा कुछ जिद कर रहा है, आप उसे क्या सलाह देंगे। देखिए यहाँ इस चित्र में बच्चा जो है आइसक्रीम लेने की जिद कर रहा है और उसकी मम्मी उसको खींच कर ले जा रही है। इसका मतलब वो नहीं चाहती है कि वो खरीदे। तो हम इस बच्चे को सलाह देंगे क्या, तो चित्र में बच्चा आइसक्रीम के लिए जिद कर रहा है, मैं उसे जिद नहीं करने की सलाह दूंगी क्योंकि बहुत ठंडी और ज़्यादा मीठी चीज़ें सेहत और दांतों को नुकसान पहुंचाती हैं। और दूसरे चित्र में देखिए बच्चा यहाँ खिलौने लेने की जिद कर रहा है, इसमें भी उसकी मम्मी उसे खींच रही है, नहीं लेने के लिए कह रही है, तो किसी कारण से ही उसे कह रही होगी। तो ऐसे में बच्चों को क्या सलाह दूंगी, तो बच्चा खिलौना लेने की जिद कर रहा है, खिलौनों पर पैसे बर्बाद करना फिजूल खर्ची होगा। ओके, अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक पैराग्राफ दिया हुआ है, इसको आपको पढ़ना है और इसके बेस पे इसका उत्तर देना है। तो इसमें क्या अक्षरा की जिद उचित है, तो नहीं, उसकी जिद उचित नहीं है। क्या आप भी अक्षरा की तरह जिद करते हैं, तो इसमें आप क्या करते हैं उसके अनुसार लिखिए, और नहीं तो नहीं लिखिए कि नहीं मैं अक्षरा की तरह जिद नहीं करती हूँ। प्रश्न तीन है, यदि हाँ, अगर आप भी अक्षरा की तरह जिद करते हैं तो कोई ऐसा वृत्तांत यानी कि कोई ऐसा ऐसी घटना सोच कर लिखिए जब आपने भी अक्षरा की तरह किसी बात पर जिद की हो। अगर आपने कभी इसी किसी बात पे ऐसा जिद किया हो तो उसको आप यहाँ लिख सकते हैं, और नहीं तो आप लिख सकते हैं कि नहीं मैंने कभी जिद नहीं की है। माता पिता ने हमेशा मुझे सिखाया है कि परिस्थिति कभी एक सी नहीं रहती, इसलिए कम में भी जीना आना चाहिए। मतलब कि आप ये नहीं कि आपको जो पसंद आए, जो देखा वो सब कुछ आपको ख़रीदना है या लेना है, ये चाहिए वो चाहिए, ऐसा जिद नहीं करना चाहिए, क्योंकि सबके बस की सब चीज़ें खरीद पाना नहीं होती है। इसलिए हमेशा आदमी को कम से कम में जीना आना चाहिए, ताकि कभी अगर ऐसी सिचुएशन आ जाए तो आप उसके लिए सक्षम हो। तो आगे देखिए दोबारा एक पैराग्राफ दिया हुआ है और इसी के आधार पर यहाँ पे प्रश्न दिए हुए हैं, उसको करते हैं। क्या मिताली की प्रतियोगिता में हिस्सा लेने की जिद उचित थी? तो ये हाँ सही होगा इसका हाँ। क्या हर जिद बुरी होती है? तो नहीं, हर जिद बुरी नहीं होती है। क्या मिताली और अक्षरा की जिद में कोई अंतर है? यदि हाँ तो क्या? तो हाँ, मिताली और अक्षरा की जिद में बहुत अंतर है, क्योंकि मिताली की जिद उसे तरक्की सफलता की ओर ले जाएगी, लेकिन अक्षरा की जिद गुस्से की जिद है जो सिर्फ नुकसान करेगी।
अब प्रश्न तीन है, इस कहानी में उन पंक्तियों को चुनकर लिखिए जो यह दर्शाती है कि प्रख्यात और ख्याति जिद्दी स्वभाव के थे। क्या आप भी इस प्रकार की जिद करते हैं? यदि हाँ तो अपने स्वभाव में परिवर्तन लाने का प्रयास कीजिए। तो देखिए उन पंक्तियों को मैंने यहाँ पे लिखा है। पहले जो काम वाली बाई आती थी उसमें घंटी बजी, दोनों में से ना तो कोई अपनी जगह से हिला और ना ही कुछ बोला। दूसरा है, उसमें बोलती है कहती माँ आप आज भैया को दरवाज़ा बंद करने के लिए कहिए। वो भी जिद कर रही है, जब माँ उसे बोल रही है फिर भी वो कह, कह रही है। फिर एक और पॉइंट जहाँ पर ठीक है घंटी बजने दो, प्रख्यात बोलता है ठीक है घंटी बजने दो, जो होगा चला जाएगा। यानी इतनी जिद में ये लोग थे। तो क्या आप भी ऐसी जिद करते हैं? तो नहीं, मैं इस तरह की जिद नहीं करती हूँ। और अगर आप करते हैं तो यहाँ आप अपने स्वभाव में परिवर्तन लाने का प्रयास करें। प्रश्न चार है, देखिए यहाँ पर एक पोएम दिया हुआ छोटा सा। तो लक्ष्य प्राप्ति के लिए जिद कहाँ तक उपयुक्त है, उपरोक्त पंक्तियों के आधार पर अपने विचार लिखिए। यहाँ पे क्या पंक्ति में दिया गया, हाँ मैं जिद्दी हूँ, जिद है मेरी मेहनत, जिद है मेरी हिम्मत, जिद है मेरा फितूर, हाँ मैं जिद्दी हूँ। यानी जिद किस लिए है? मेहनत करने की जिद है उसकी, हिम्मत उसकी जिद है, उसका फितूर यानी कि कुछ अच्छा करने की जिद है उसको। तो इसी के आधार पे अपने विचार आपको यहाँ पे लिखने हैं। तो देखिए किसी भी लक्ष्य को पाने के लिए जिद का होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि यदि मनुष्य जिद कर लेता है तो वह तो फिर वह सफलता के बहुत करीब पहुँच जाता है। इसलिए हर मनुष्य को ये जिद के अंदर उसकी सफलता की चाबी होती है। जैसा कि अभी पीछे जब चैप्टर मैंने आपको पढ़ाया तो आपने देखा वहाँ जो वो पुलिस थे उन्होंने बच्चों को क्या कहा था, बच्चों को देखिए कहा था कि यदि जिद करनी है तो जीवन में कुछ बनने की जिद करो अथवा जीवन में आगे बढ़ने या श्रेष्ठ बनने की करो। इसलिए ऐसी जिद करना ठीक है, लेकिन अगर आप की जिद गलत है तो वैसा नहीं करना चाहिए। तो ये पाठ आपका यहाँ पे समाप्त हो जाता है। Thank you for watching.